हेलो फ्रेंड, मैं इसरार खान खुश आमदीद करता हूँ आपके अपने YouTube channel Patna birds lover में। तो फ्रेंड, आज का टॉपिक है कि ब्रीडिंग सीज़न में जब हमारे बर्ड्स ब्रीड करते हैं बजीज पैरोट, तो कभी-कभी आपने देखा होगा कि कोई-कोई जो chicks ऐसे होते हैं जिसे यानी कि पूरी तरीके से फेदर नहीं आ पाते हैं, पंख नहीं निकल पाते हैं। तो ऐसे बर्ड्स के जो chicks होते हैं उसे हम क्या कहते हैं और इसे यानी कि कैसे हम ठीक करें, कौन सा चीज़ हम अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करें ताकि जब बर्ड्स हमारे यहाँ ब्रीड करें तो ऐसे यानी कि यानी कि फेदर वगैरह chicks को जो नहीं आते हैं तो वो ठीक ढंग से आने लगें और कोई मसला ब्रीडिंग सीज़न में ना हो। और कौन सा मेडिसिन हम अपने बर्ड्स के chicks को दें ताकि जो फेदर नहीं आ पा रहे हैं पूरे ढंग से तो वो प्रॉपर यानी कि आ जाएं, अच्छे तरीके से बर्ड्स हमारे यहाँ उड़ने लगे। तो इसी सब चीज़ की जानकारी आपको वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करें, हमारे चैनल को लाजमी subscribe करें और bell icon को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल सके। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करें और कमेंट ज़रूर करें, किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए, मैं आपके लिए अलग-अलग तरीके का वीडियो लेके आते रहता हूं। तो इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रहें, हमारे वीडियो को देखा करें और ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, आज का जो टॉपिक है कि अगर हमारे बर्ड्स के chicks को फेदर नहीं आ रहे हैं प्रॉपर ढंग से या पंख वगैरह नहीं निकल पा रहे हैं तो ऐसा क्यों हो रहा है और इसकी क्या वजह है और कौन सा चीज़ हम अपने बर्ड्स को दें ताकि बर्ड्स के chicks जब हों तो ऐसा मसला देखने को ना मिले। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर हमारे यहाँ बजीज पैरोट है और हम रखे हुए हैं तो उसे यानी कि अच्छे तरीके से हमें डाइट देना है, अच्छा सीड मिक्स देना है। सिर्फ कंगनी दाना से ही अपने बर्ड्स को ब्रीड ना लें, क्योंकि जो बर्ड्स लवर हैं, बिगनर भाई हैं, वो एक गलती ये कर बैठते हैं कि सिर्फ कंगनी दाना ही अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करते हैं, जिस कारण से क्या होता है कि उन्हें उतनी तरी अच्छी तरीके से डाइट नहीं मिल पाता है। कैल्शियम, विटामिन यानी कि हर एक चीज़ की कमी होती है। जब वो एग देते हैं तो एग भी क्या होता है कि काफ़ी छोटे साइज़ का होता है और एग भी काफ़ी ज़्यादा यानी कि कमी होती है एग के अंदर, जिस कारण से अगर उनमें से chicks हैच हो भी जाता है तो उनका ग्रोथ यानी कि ठीक ढंग से नहीं हो पाता है और वो धीरे-धीरे जब बड़े होते हैं तो उनमें यह मसला देखने को मिलता है कि उनको यानी कि ठीक तरीके से फेदर वगैरह नहीं आ पा रहे हैं, पंख नहीं आ पा रहे हैं। तो ये सब चीज़ का हमें जब ख्याल रखेंगे, जब हम अपने बर्ड्स को अच्छा डाइट देंगे, अच्छा मेडिसिन चलाएंगे, टाइम टू टाइम उसे यानी कि कैल्शियम, विटामिन हर एक चीज़ देते रहेंगे, soft food वगैरह भी देते रहेंगे, तभी आपके यहाँ बर्ड जब ब्रीड करेंगे तो वो अच्छा ब्रीड करेंगे।
और एक मसला ये होता है कि अगर हमारे यहाँ बर्ड्स ब्रीड किया है और एक ही पेरेंट्स के बच्चे हम अगर हम कहीं से परचेज़ करके लाए हैं और हमें पता नहीं है, अब वो जब आपस में पेयरिंग करके ब्रीड करेगा तो उनमें भी ये मसला देखने को मिलता है। अगर हमारे यहाँ एक या दो ब्रीड ठीक ठाक कर भी देता है, लेकिन आगे का ब्रीड वो ठीक से नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसकी जो ब्लड लाइन होता होता है वो धीरे धीरे यानी कि और भी वीक होने लगता है, कमज़ोर होने लगता है, जिस कारण से यानी कि चिक जो होते हैं वो प्रॉपर यानी कि ठीक ढंग से यानी कि नहीं यानी कि उनके पंख वगैरह आ पाते हैं, फेदर आ पाते हैं। तो इसे हमें यानी कि ठीक करने का बस एक ही उपाय है कि हम अपने बर्ड्स को अच्छा डाइट दें, अच्छा मेडिसिन चलाएं। तो मैं आपको एक मेडिसिन के बारे में बता देता हूँ कि जो मेडिसिन मैं यानी कि अपने बर्ड्स को नॉर्मली यूज़ करता हूँ, जो होम्योपैथ का मेडिसिन है, जो यानी कि उससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है। और भी मेरे जो सब्सक्राइबर थे उनको भी ऐसा मसला देखने को मिल रहा था, तो उनको मैंने जब ये मेडिसिन के बारे में बताया, वो अपने बर्ड्स पर ये मेडिसिन यूज़ किए, बर्ड्स को दिए, तब उनके जो बर्ड्स के जो chicks थे जिनको यानी कि फेदर वगैरह नहीं आए थे, यानी कि वो यानी कि ठीक ढंग से यानी कि उड़ नहीं पाते थे, तो उनको धीरे धीरे ये मेडिसिन यूज़ करने के बाद काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा और वो अच्छे तरीके से यानी कि प्रॉपर अब उड़ सकते हैं, फेदर वगैरह पूरी तरीके से आ गए हैं, अब वो ब्रीड भी करने लगा है। तो मैं बस वो एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि जो बर्ड्स लवर हैं, बिगनर भाई हैं, कि वो अच्छे तरीके से बर्ड्स से जब ब्रीड लेना चाहते हैं तो अपने बर्ड्स को अच्छा डाइट ज़रूर प्रोवाइड करें और मेडिसिन वगैरह भी अपने बर्ड्स को टाइम टू टाइम देते रहा करें, ताकि आपके यहाँ बर्ड जो हैं वो वीक ना हो, कमज़ोर ना हो, हेल्दी रहें, एक्टिव रहें, तभी आपके यहाँ ब्रीड हो पाएगा सही ढंग से। तो मैं बता देता हूँ कि कौन सा मेडिसिन है। तो चाइना क्यू एक मेडिसिन आता है होम्योपैथ का, और एक मेडिसिन है अल्फ़ा अल्फ़ा क्यू। अगर ये दोनों मेडिसिन हम मिला के अपने बर्ड्स को देते हैं तो उससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। हम 500 सौ एम एल वाटर में हम 10-10 बूंद दोनों यानी कि देना है, कम से कम 15 दिन आप अपने बर्ड्स को यूज़ कराएं। कैसे भी बर्ड्स हों जिनके फेदर वगैरह नहीं आए हों, वो यानी कि हंड्रेड परसेंट आ जाएंगे, क्योंकि मैं खुद यूज़ किया हूं तभी मैं आप लोग के साथ ये बात शेयर कर रहा हूं। ये वीडियो में यानी कि आप लोग को बता रहा हूं कि जिन भी फ्रेंड या भाई या ब्रीडर भाई या और भी बहुत सारे व्यूवर्स हैं जिनके यहाँ ऐसा मसला देखने को मिल रहा है, तो वो यानी कि एक बार ये मेडिसिन ज़रूर अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करें। चाइना क्यू और अल्फ़ा क्यू दोनों मेडिसिन को आप मिला के अपने बर्ड्स को देंगे तो वो बहुत ही ज़बरदस्त मल्टीविटामिन का काम करता है, जिनको यानी कि बर्ड्स में हर एक चीज़ की जो कैल्शियम विटामिन की कमी होगा वो ठीक ढंग से उसे मिल जाएगा। अब वो बर्ड्स पहले की तरह हो जाएंगे, नॉर्मल बर्ड्स की तरह रहेंगे। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोग को ये बात यानी कि वीडियो के ज़रिए बता सकूं। तो फिर मिलेंगे। वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करें, हमारे चैनल को लाजमी subscribe करें, कमेंट ज़रूर करें किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए। तब तक के लिए अपना और अपने बर्ड्स का खूब सारा ध्यान रखें। अल्लाह हाफिज़।